हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नबील है। S23 Ultra को हमने 15 प्रो मैक्स के साथ कंपेयर किया था, लेकिन वहां पे प्राइस डिफरेंस था अच्छा खासा। यहाँ पे S23 Ultra one lakh twenty five thousand के आसपास आ जाता है बेस वेरिएंट के लिए, वहीं पे 15 प्रो मैक्स जो है वन लाख सिक्सटी थाउजेंड से स्टार्ट होता है। तो इस वीडियो में मैंने सोचा क्यों ना दूसरे एक आईफोन जो कि काफी पॉपुलर, काफी अच्छा और काफी जबरदस्त आईफोन है, उसको कंपेयर किया जाए S23 Ultra के साथ। अब यहाँ पे कहानी जो है उल्टी है। iPhone 15 Plus जो है ये 90,000 का आ जाता है बेस वेरिएंट, और ये S23 Ultra से थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज कम है प्राइस में। अब देखिए यहाँ पे मैं ऑफर्स और ये सारी चीजों को कंसिडर नहीं कर रहा, आपको वो करना है तो आप कैलकुलेट कर सकते हैं। वैसे तो 15 Plus जो है अगर आप ग्लोबल वाला लेंगे तो और सस्ता मिलेगा, HDFC card के साथ लेंगे तो उस पर पांच हजार रुपए का डिस्काउंट हो जाएगा। उस तरीके से S23 Ultra भी जो है कुछ सेल में, ऑफर्स में आपको हो सकता है एक लाख, एक लाख पांच हजार का, एक लाख दस हजार का भी मिल जाए। बट जो इनकी एमआरपीज है उनको कंसिडर करते हुए ये कंपेरिजन बनाते हैं। बाकी जो बेस्ट प्राइसिंग है दोनों फोन की उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा, वहां से आप उनको परचेस कर सकते हैं। सबसे बात करते हैं दोनों किस तरीके से दिखते हैं उसके बारे में। तो यहाँ पे आपकी चॉइस कोई भी हो सकती है, पर्सनल प्रेफरेंस की बात है। मुझे 15 Plus का लुक जो है काफी पसंद आया। एक टिपिकल आईफोन का लुक तो है, लेकिन स्लाइड यहाँ पे चेंजेस एप्पल ने किया है। जैसे यहाँ पे कर्व्ड साइड्स दिया हुआ है जिसको पकड़ने में हाथ में आसानी होती है, बहुत ही कंफर्टेबल टू होल्ड है बड़ा फोन होने के बावजूद, और लाइट वेट भी है। एल्यूमिनियम का इसमें बिल्ड आपको देखने मिलता है, फ्रॉस्टेड मैट फिनिश वाला ग्लास देखने मिलता है, जिसमें इसका लुक जो है थोड़ा सा प्रीमियम हो गया है when compare to 14 Plus। 14 Plus अपने ग्लॉसी बैक के साथ इतना खास नहीं दिखता था, लेकिन ये अच्छा दिखता है और इसकी इन हैंड फील भी काफी अच्छी है। सिमिलरली S23 Ultra भी बहुत ही प्रीमियम लगता है, फ्रॉस्टेड मैट फिनिश वाला ग्लास बैक है, यहाँ पे साइड्स भी एल्यूमिनियम के, लेकिन ये ग्लॉसी है तो थोड़े से प्रीमियम भी लगते हैं when compare to 15 Plus। और ये भी फोन जो है होल्ड करने में आसान है, लेकिन थोड़ा सा चौड़ा है 15 Plus के मुकाबले और थोड़ा सा बड़ा है, जिसकी वजह से स्लाइटली ये बड़े हाथों के लिए ज्यादा सूटेबल रहता है। 15 Plus भी छोटे हाथ के लिए सूटेबल तो नहीं बोलूंगा मैं, लेकिन it is better to hold than S23 Ultra। तो कंफर्ट अगर आप देखें फोन को होल्डिंग का तो वो 15 Plus में ज्यादा अच्छा है। बाकी लुक एंड फील जैसे आपको पसंद है उसके लिए आप जा सकते हैं। मुझे 15 Plus पसंद है क्योंकि मुझे आईफोन के लुक काफी जो है पसंद आते हैं, लेकिन S23 Ultra भी अपनी जगह पे खूबसूरत डिवाइस है। IP rating की बात करें दोस्तों तो S23 Ultra में भी और 15 Plus में दोनों में IP68 की रेटिंग आती है, लेकिन 15 Plus ज्यादा पानी में जाने के लिए रेटेड है, 6 मीटर पानी तक जा सकता है सेफली। वहीं पे S23 Ultra जो है सिर्फ 1.5 मीटर पानी तक जा सकता है, तो इस मामले में बेटर है iPhone 15 Plus। लेकिन वीडियो की शुरुआत में ही आपको 15 Plus को अगर मैं बेटर बताता हुआ नजर आया तो इसका मतलब ये नहीं कि हर चीज में वही विनर होगा। S23 Ultra बहुत सारी चीजों में विनर है, तो सुकून से सबर से पूरा वीडियो देखो आप लोग। अब Display की बात करें दोस्तों तो S23 Ultra में 6.8 इंचेस का Display है और 15 Plus में है 6.7 इंचेस का Display. दोनों ही Display AMOLED है, लेकिन 15 Plus के Display की जो ब्राइटनेस है वो ज्यादा है, 2000 निट्स तक जा सकती है, S23 Ultra 1750 nits तक। तो Display की ब्राइटनेस और इसके कलर्स वगैरह के हिसाब से अगर देखा जाए तो मुझे 15 Plus जो है बेटर लगता है when compare to S23 Ultra। लेकिन S23 Ultra का Display जो है ये एडेप्टिव रिफ्रेश रेट के साथ आता है और 120 हर्ट्ज तक जा सकता है। वहीं 15 Plus का Display 60 हर्ट्ज के फिक्स रिफ्रेश रेट के साथ आता है। तो रिफ्रेश रेट की बात करें तो S23 Ultra इसमें बेटर है। वीडियो वॉचिंग के लिए कौन सा Display बेटर रहता है तो मुझे 15 Plus का Display जो है बेटर लगता है, क्योंकि ज्यादा ब्राइट हो सकता है Display और पॉपिंग कलर्स भी इसमें आपको देखने मिलते हैं। लेकिन अगर आप यूट्यूब वीडियो को फील्ड इन करके देखते हो, यानी कि जूम करके देखते हो, तो उसमें S23 Ultra का Display स्लाइटली बेटर होता है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ एक पंच होल दिया है इन्होंने, डायनामिक आइलैंड नहीं आईफोन 15 जैसा। बट डायनामिक आइलैंड भी अपने यूजर्स के साथ आता है और डायनामिक आइलैंड में आप काफी सारी चीजें जो है आपको इंस्टेंटली पता चल जाती है। एक टाइमर हो गया, म्यूजिक प्ले कर रहे हो आप, गेम खेल रहे हो आप, नेविगेशन इस्तेमाल कर रहे हो, हर चीज आपको डायनामिक आइलैंड जो है इन्फॉर्मेशन देते रहता है उसकी, और वो इंटरैक्टिव भी है। तो ये मुझे काफी अच्छा लगता है, बट ये डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन। वैसे वीडियो वॉचिंग में ये इंट्रूड नहीं करता, लेकिन अगर आपको फुल स्क्रीन में देखना पसंद है तो S23 Ultra ही आपके लिए बेटर है Display के मामले में। और ये हायर रिफ्रेश रेट वाला Display जो है Gaming में भी आपको काम आता है। और अगर आपको ऑलवेज ऑन Display वाला फोन चाहिए तो उस मामले में भी विनर जो है वो S23 Ultra ही है। 15 Plus में ऑलवेज ऑन Display भी एप्पल नहीं देता। दोनों फोन में डुअल Speakers आते हैं, तो डुअल स्पीकर का Performance कैसा है, कौन सा लाउड है, वो चेक करते हैं। 15 Plus गया 85 डेसिबल्स तक और S23 Ultra भी जाता है 85 डेसिबल्स तक। तो दोनों ही इक्वली लाउड है और इक्वली क्लियर है, फ्लैगशिप लेवल के Speakers है दोनों में। अनलॉकिंग टेक्नोलॉजी की अगर हम बात करें तो यहाँ पे S23 Ultra में अल्ट्रासोनिक फिंगरप्रिंट स्कैनर आता है, जो कि बहुत ही फास्ट एंड एक्यूरेट है, मुझे जो है काफी ज्यादा पसंद है। और 15 Plus के अंदर आता है फेशियल अनलॉकिंग सिस्टम। अभी जो फेशियल अनलॉकिंग सिस्टम है ये S23 Ultra में आता है, लेकिन वो वैसा काम नहीं करता जो कि एप्पल का फेस आईडी काम करता है। Proper three mapping, three scanning आपके फेस की होती है और ये बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन है जो 15 Plus के अंदर आता है और S23 Ultra में मिसिंग है। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको फिंगरप्रिंट पसंद है या फिर फेशियल अनलॉकिंग, क्योंकि वही चीज का आप इस्तेमाल कर पाएंगे बैंकिंग एप्लीकेशन को यूज करने के टाइम पे, क्योंकि वहां पे जो S23 Ultra है उसका फेस अनलॉक काम नहीं करेगा क्योंकि वो सेफ नहीं है। तो इस मामले में कंप्लीटली मैं आपके ऊपर छोड़ता हूं, आपको क्या पसंद है वो आप सिलेक्ट कर सकते हो। स्पेसिफिकेशंस, बेंचमार्क्स, Gaming वगैरह और Performance की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे S23 Ultra जो है ये आता है स्नैपड्रैगन 8 जनरेशन 2 फिर 12 जीबी ऑफ रैम, वहीं पे आता है 15 Plus एप्पल के A16 bionic chipset और 6 जीबी के रैम के साथ। तो इससे बेंचमार्क्स क्या निकल के आते हैं, गीकबेंच 6 ही हम कंपेयर कर सकते हैं, AnTuTu कंपेयर नहीं किया जा सकता एंड्रॉइड और iOS के बीच में। अगर यकीन नहीं होता तो AnTuTu की वेबसाइट पे जाके आप लोग पढ़ सकते हो। बहुत सारे यूट्यूब चैनल में आपने देखा होगा AnTuTu का कंपैरिजन जहां पे एंड्रॉइड फोन को ज्यादा पावरफुल बताया जाता है, बट ये ट्रू नहीं है। क्रॉस प्लेटफॉर्म टेस्टिंग के लिए AnTuTu नहीं होता। सीपीयू का स्कोर देख सकते हैं आप, 15 Plus जो है ज्यादा पावरफुल है S23 Ultra के चिपसेट के मुकाबले। और जीपीयू स्कोर में भी बहुत ज्यादा फर्क है, लेकिन एक फर्क यहाँ पे ये भी है कि आईफोन के अंदर ये जीपीयू मेटल स्कोर है और एंड्रॉइड के अंदर है ओपन सीएल स्कोर। तो हम क्या कहते हैं दूसरे एंड्रॉइड फोन के साथ इसको कंपेयर करके देखते हैं तो ये एकदम टॉप पे आता है जीपीयू Performance के मामले में। हम जब दूसरे एंड्रॉइड फोन से इसको कंपेयर करते हैं तो S23 Ultra भी बेस्ट जीपीयू Performance देता है आपको एंड्रॉइड सेक्टर में, और 15 Pro Max भी बेस्ट जीपीयू Performance देता है अपने प्राइस पॉइंट के हिसाब से आईफोन्स के साइड पे। Normal day to day task में तो दोनों ही फोन्स में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला है, बहुत ही ब्लेजिंग फास्ट रहने वाले दोनों फोन्स, और Gaming में भी आपको दोनों ही बेहतरीन Performance निकाल के देंगे। बट एक फर्क यहाँ पे ये है कि क्योंकि 15 Plus का Display 60 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के आता है तो बीजीएमआई जो है इस पे 60 FPS पे मैक्सिमम आप खेल सकते हैं, उसके ऊपर नहीं जाएगा ये। वहीं पे S23 Ultra में जो BGMI है ये आप 90 FPS पे खेल सकते हैं, सपोर्ट करता है। तो Gaming के लिए आपको अगर ज्यादा रिफ्रेश रेट चाहिए 60 FPS के ऊपर वाला, तो आपके लिए बेटर रहेगा S23 Ultra। और इसमें Gaming करने पे एक और चीज अच्छी है कि ये जो है ऑलमोस्ट जो है ना के बराबर हीट होता है, जबकि 15 Plus आपको अच्छा खासा हीट होता नजर आएगा, लेकिन Performance भी अच्छी देता है वो। बैटरी लाइफ की बात करें दोस्तों तो इसमें जो बैटरी कैपेसिटी है S23 Ultra की वो 5000 mAh की है, जबकि 15 Plus की बैटरी कैपेसिटी है 4383 mAh की। लेकिन यहाँ पे विनर बैटरी लाइफ में 15 Plus ही है, सबसे ज्यादा चलने वाला स्मार्टफोन है, 15 Pro Max से भी ज्यादा चलता है। तो अगर आपको एक लॉन्ग बैटरी लाइफ वाला स्मार्टफोन चाहिए तो उस मामले में 15 Plus बेटर है। लेकिन फास्टर चार्जिंग आपको S23 Ultra में मिलेगी, 45 वॉट तक की चार्जिंग सपोर्ट करता है और 15 Plus जो है 27 वॉट्स की। रही बात वायरलेस चार्जिंग की, तो दोनों ही वायरलेसली चार्ज हो सकते हैं, लेकिन S23 Ultra reverse wireless charging support करता है। तो आपके कोई भी वायरलेस चार्जिंग वाले एक्सेसरीज जैसे एयरपॉड्स वगैरह इसके बैक पे रख के आप चार्ज कर सकते हैं। कितना प्रैक्टिकल है आप लोग खुद सोचो, मतलब फोन जो है आपको उल्टा रखना पड़ेगा इस तरीके से और उसके बाद एक्सेसरी चार्ज होती रहेगी, नोटिफिकेशन वगैरह आएगा तो फोन को आपको फ्लिप करना पड़ेगा, चार्जिंग बंद हो जाएगी। लेकिन इमरजेंसी यूज के लिए ठीक है वो। लेकिन मुझे ज्यादा प्रैक्टिकल लगता है 15 Plus की मैगसेफ चार्जिंग, जहां पे बैटरी पैक्स या दूसरी मैगसेफ एक्सेसरीज आप इसके बैक पे चिपका सकते हैं। तो ना सिर्फ ये चार्ज करेगा आपके फोन को, बल्कि ये एक Tripod का काम कर सकता है, इस पे वॉलेट्स आप चिपका सकते हो, कोई भी चीज आप इसके पीछे चिपका सकते हो। लेकिन इसके लिए एक सस्ता जुगाड़ S23 Ultra में भी आता है, वो है इस तरीके का एक केस या फिर एक रिंग जो 300, 400, 500 रुपए की आ जाती है, किसी भी केस के पीछे चिपक जाती है। अब इसके साथ आप चाहे ये बैटरी पैक्स को चिपका लो, इससे ये भी वायरलेसली चार्ज हो जाएगा, या फिर कोई भी माउंट पे इसको आप माउंट कर सकते हो और सारी मैगसेफ एक्सेसरीज इस पे भी लगा सकते हैं। कैमरा कंपैरिजन कर लेते हैं फटाफट से। तो यहाँ पे 15 Plus के अंदर दो ही कैमराज आपको देखने मिलते हैं पीछे, जबकि S23 Ultra आता है चार कैमराज के साथ। कौन सा बेटर है चलिए करते हैं चेकआउट।
गाइस आप मुझे देख रहे हो S23 Ultra और 15 Plus के फ्रंट फेसिंग कैमरा से। अभी जो मैं बात कर रहा हूँ वो इसलिए कर रहा हूँ ताकि आप ऑडियो की क्वालिटी समझ ले कि किसमें आपको बेटर देखने मिलती है। बाकी पिक्चर क्वालिटी, वीडियो क्वालिटी जो है उसके ऊपर भी बात करेंगे, धूप पीछे से लेके आएंगे, हमारे आगे से लेके आएंगे और आपको स्टेबलाइजेशन बताएंगे। लेकिन अभी यहाँ पे सिर्फ आप ऑडियो पे ध्यान देना कि किसमें बेटर आ रही है, क्योंकि वीडियो के अंदर ऑडियो भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है।
Audio quality front facing camera से वीडियो लेने के टाइम पे दोनों में बराबर सी है, लेकिन S23 Ultra थोड़ा नॉइस कैंसिलेशन बेटर करता है। लेकिन वीडियो में यहाँ पे देख सकते हैं 15 Plus ने ज्यादा अच्छे से डायनामिक रेंज को मैनेज किया है। चेहरे पे लाइटिंग वगैरह एकदम प्रॉपर है, टी शर्ट का कलर भी जो है चेंज नहीं हो रहा है जब धूप हमारे पीछे से आ रही हो या धूप हमारे सामने से आ रही हो। वहीं पे S23 Ultra इस मामले में गड़बड़ कर देता है। तो 15 Plus भी जो है फ्रंट फेसिंग कैमरा में जो 4K 30 FPS की वीडियो है उस मामले में बेटर है S23 Ultra से, ना सिर्फ 15 Pro Max बेटर है। तो इस मामले में देख सकते हैं आप, आपके सामने रिजल्ट है। और यहाँ पे मैं कुछ भी बोलूं आप अपना डिसीजन खुद भी ले सकते हैं वीडियो को म्यूट करके इस पार्ट में। लेकिन वहीं पे पोर्ट्रेट वीडियो की बात करें तो उसमें आपको ज्यादा डिटेल्स, ज्यादा क्लैरिटी और बेटर एज डिटेक्शन मिलेगा S23 Ultra में 15 Plus के मुकाबले। लेकिन एक प्रॉब्लम है S23 Ultra में जो कि मैंने दूसरे एंड्रॉइड फोन्स के अंदर भी देखा है वाइल डूइंग पोर्ट्रेट वीडियो या सिनेमैटिक वीडियो, आप बैकग्राउंड में देखेंगे तो हल्का हल्का सा जो है आपको झटका महसूस होगा। तो यहाँ पे ये प्रोसेसिंग का इशू है, लेकिन ये इशू जो है बहुत सारे एंड्रॉइड फोन में मैंने देखा और ये S23 Ultra में भी मौजूद है, हालांकि उतना ज्यादा नहीं है। अगर आप वॉक करते हो दोनों फोन को लेके तो उसमें आपको ज्यादा स्टेबल लगेगा S23 Ultra 15 Plus के मुकाबले ज्यादा बेटर स्टेबलाइजेशन वीडियो में यहाँ पे फ्रंट फेसिंग कैमरा में मुझे देखने मिली S23 Ultra में। मैक्रो वीडियो S23 Ultra ले सकता है, 15 Plus में ये पॉसिबल है ही नहीं, तो यहाँ पे 15 Plus इस मामले में लूजर है।
गाइस आप मुझे देख रहे हो दोनों फोन के रियर कैमरा से। अभी यहाँ पे ऑडियो पे ध्यान देना, वीडियो के बारे में आगे हम बात करते रहेंगे। ऑडियो जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है एक वीडियो का। अगर ऑडियो अच्छी नहीं है मतलब वीडियो जो है कचरा है, इसलिए यहाँ पे ऑडियो जो है ये अच्छी होना बहुत ज़रूरी है। इसलिए ऑडियो के सिंबल पे आप लोग ध्यान दो कि ऑडियो किसमें बेटर आ रही है। और अभी हम आगे करते हैं वीडियो की बात।
रियर कैमरा से वीडियो के दौरान जो ऑडियो है वो दोनों में सिमिलर निकल के आती है। S23 Ultra में नॉइस कैंसिलेशन बेटर है। वीडियो की क्वालिटी अगर बात करें तो जो सब्जेक्ट है, जैसे मैं यहाँ पे नजर आ रहा हूँ, तो इसको बेटर तरीके से जो है रिप्रेजेंट कर रहा है, दिखा रहा है। 15 Plus टी शर्ट का कलर, स्किन का कलर, सारी चीजें जो है इसमें प्रॉपर है। लेकिन S23 Ultra में एक चीज बेटर है, वो है बैकग्राउंड में अगर आप माउंटेन्स वगैरह को देखेंगे तो उसमें प्रॉपरली दिखाया है। 15 Plus ने उसको ब्लो आउट कर दिया है। तो यहाँ पे किसी में कोई चीज बेटर है, किसी में कोई चीज बेटर है। क्लियर विनर यहाँ पे किसी को बोला नहीं जा सकता, लेकिन S23 Ultra में मुझे थोड़ी बेटर लगी वीडियो। सिनेमैटिक या पोर्ट्रेट वीडियो की अगर बात करें रियर कैमरा से, तो यहाँ पे 15 Plus में इमेज की क्वालिटी बेटर आती है और आपको थोड़ा सा नेचुरल साइड पे देखने मिलेगी वीडियो। वहीं पे S23 Ultra थोड़ा सा इमेज की क्वालिटी को ड्रॉप कर देता है, लेकिन इसमें एज डिटेक्शन जो है बेटर आपको देखने मिलता है। लेकिन जैसे ही हम कोई सब्जेक्ट को फ्रेम में लेके आते हैं तो वहां पे गड़बड़ कर देता है S23 Ultra। वहीं पे 15 Plus जो है अच्छे तरीके से जो सब्जेक्ट है, जो सामने मेरा फोन है और जो फेस है, इन सबको प्रॉपरली मैनेज कर रहा है और ब्लर वगैरह सारा प्रॉपर कर रहा है। तो मैं 15 Plus को प्रेफर करूंगा इस मामले में, लेकिन S23 Ultra अगर ऑब्जेक्ट सामने नहीं लाते तो अच्छा ही है। लेंस स्विचिंग की बात करते हैं वीडियो के दौरान, तो इसमें आप जानते हैं कि आईफोन जो है वो किंग होते हैं। इसमें आपको एकदम स्मूथ लेंस स्विचिंग देखने मिलेगी। आईफोन के अंदर S23 Ultra में लेंसेज भी ज्यादा है, लेकिन बहुत ज्यादा झटके लेता है वो एक लेंस से दूसरे लेंस पे जब स्विच करते हो तो। 4K 30 FPS रखा है मैंने यहाँ पे वीडियो की क्वालिटी को, कोई भी एक्स्ट्रा स्टेबलाइजेशन ऑन नहीं किया है दोनों के ऊपर। नॉर्मल वॉकिंग के दौरान आप देख सकते हैं कि 15 Plus ज्यादा स्टेबल है, S23 Ultra कम स्टेबल है। आपको पता करना है अगर तो लेफ्ट साइड में ऊपर ट्री की तरफ देखना, S23 Ultra में समझ जाओगे आप। Super steady mode versus action mode. Super steady mode में S23 Ultra में जो क्वालिटी निकल के आई वो बेटर है वीडियो की, लेकिन 15 Plus जो है स्टेबलाइजेशन ज्यादा बेटर प्रोवाइड कर सकता है। लेकिन लो लाइट में आप देख सकते हैं S23 Ultra better काम कर रहा है यहाँ पे वीडियो की क्वालिटी में। सेल्फी की बात कर लेते हैं तो धूप अगर सामने से या साइड से आ रही है तो S23 Ultra की पिक्चर ज्यादा क्लियर है, ज्यादा अच्छे क्वालिटी की है। लेकिन धूप जहां पीछे से आ जाती है वहीं पे आप देख सकते हैं फेस को इसने धुंधला सा कर दिया है और इसमें 15 Plus को मैं प्रेफर करूंगा। लेकिन पोर्ट्रेट सेल्फी में मैं प्रेफर करता हूं 15 Plus की फोटो को। यहाँ पे देख सकते हैं ज्यादा क्लियर है, ज्यादा डिटेल्स है उसके अंदर और बैकग्राउंड ब्लर भी जो है उसने ज्यादा अच्छे से किया है S23 Ultra के मुकाबले। रियर कैमरा से ली गई कुछ फोटोज देख लेते हैं। 1x में अगर देखेंगे आप दोनों के मेन सेंसर से तो मुझे 15 Plus की फोटो यहाँ पे बेटर लगी है। S23 Ultra के कलर्स मुझे पसंद नहीं आए, लेकिन जब हम यहाँ पे ऑप्टिकल जूम का इस्तेमाल करते हैं तो S23 Ultra में 3x है, वो यहाँ पे डेफिनेटली बेटर है। 15 Plus में ऑप्टिकल जूम नहीं है। और 10x versus digital 10x अगर आप कंपेयर करेंगे तो S23 Ultra का 10x ही बेटर है, लेकिन इमेज को बहुत फीका कर देता है। 15 Plus तो मतलब यूजलेस ही हो जाता है क्योंकि पूरा डिजिटल जूम है वो। रियर कैमरा से ली गई पोर्ट्रेट फोटोज में डिटेल्स जो है S23 Ultra में ज्यादा है, 15 Plus में ज्यादा नेचुरल कलर निकाल के आए, बैकग्राउंड ब्लर और एज डिटेक्शन दोनों में अच्छा है। 2x पे अगर आप शूट करते हो दोनों के रियर कैमरा से पोर्ट्रेट फोटो, तो यहाँ पे मुझे जो है 15 Plus की फोटो बेटर लगी, लेकिन 3x ऑप्टिकल जूम के साथ अगर आप S23 Ultra में फोटो निकालते हो तो ज्यादा बेटर इमेज जो है निकालता है ये पोर्ट्रेट फोटोज के अंदर, और ऑप्टिकल जूम का एडवांटेज भी है इसके पास। मैक्रो वीडियोस में जैसे 15 Plus फेल है, वैसे ही फोटोज में भी फेल है, क्योंकि उसमें वो मैक्रो सेंसर दिया ही नहीं है और कोई ऑप्शन ही नहीं है मैक्रो फोटो या वीडियो लेने का। S23 Ultra में यहाँ पे ये चीज आप कर सकते हो और अच्छी फोटो भी निकल के आती है। रात में वीडियो लेते हो आर्टिफिशियल लाइटिंग में तो आपको यहाँ पे 15 Plus की वीडियो जो है बेटर देखने मिलेगी। पीछे से लाइट आ रही है तब भी, सामने से लाइट आ रही है तब भी 15 Plus जो है बेटर तरीके से फेस पे लाइट को और ब्राइटनेस को मैनेज करता है। और सेम कहानी रिपीट होती है जब आप रियर कैमरा से रात के वक्त आर्टिफिशियल लाइटिंग में वीडियोस लेते हो, तो यहाँ पे भी 15 Plus की वीडियो आपको स्लाइटली बेटर देखने मिलेगी S23 Ultra के मुकाबले। नाइट टाइम में लेकिन अगर आप सेल्फी लेते हो तो यहाँ पे वो सेल्फी जो है S23 Ultra में आपको बेटर देखने मिलेगी, ज्यादा क्वालिटी ज्यादा डिटेल्स है उसके अंदर, लेकिन रियर कैमरा से ली गई फोटो जो है वो 15 Plus में बेटर निकल के आती है रात के वक्त। अब कैमरा कंपैरिजन आपने देखा गाइस, आपको क्या लगा मुझे कमेंट करके बताना, लेकिन 15 Plus के मुकाबले S23 Ultra एक बेटर कैमरा फोन साबित होता है, बेटर पिक्चर्स भी लेता है, बेटर वीडियोस भी लेता है, कहीं कहीं पे थोड़ा सा पीछे रह जाता है 15 Plus के मुकाबले। तो यहाँ पे कैमरा फोन के हिसाब से अगर आप फोन देख रहे हो दोनों के बीच में और कंपेयर करते हो तो S23 Ultra आपके लिए बेटर चॉइस रहेगी। अब दोनों के यूआई और ओएस की बात कर लेते हैं तो आईफोन में आता है आईओएस, सैमसंग में आता है वन यूआई, दोनों ही बेहतरीन है अपने अपने सेक्टर्स में, लेकिन यहाँ पे ज्यादा सॉफ्टवेयर अपडेट जो है आपको 15 Plus पे देखने मिलेंगे और ज्यादा फ्रीक्वेंट अपडेट भी 15 Plus में देखने मिलेंगे। तो आपको फर्स्ट डे पे ही अपडेट चाहिए अपने सभी दूसरे आईफोन यूजर्स के जैसा ही एग्जैक्टली उसी दिन पे, तो 15 Plus आपके लिए बेटर रहेगा। रही बात ओएस कौन सा अच्छा है आपके लिए, तो ये देखिए थोड़ा बताना डिफिकल्ट है, लेकिन मैं बताने की कोशिश यहाँ पे करता हूँ। सैमसंग में आपको कॉल रिकॉर्डिंग बिल्ट इन देखने मिलती है, तो आप कॉल्स को रिकॉर्ड कर सकते हो, ये काफी लोगों के लिए बहुत यूजफुल रहता है। आप स्प्लिट स्क्रीन मल्टीटास्किंग कर सकते हो, हालांकि मुझे ये टाइप के फोन्स के अंदर, बार फोन्स के अंदर ये ज्यादा यूजफुल तो नहीं लगता, लेकिन ठीक है फोल्ड फोन्स के लिए ज्यादा बेटर रहता है, बट ये चीज है जो कि आईफोन नहीं कर सकता। फिर इसके अंदर इन्होंने ये एस पेन भी दिया है जिससे आप नोट्स वगैरह जो है ले सकते हैं इस तरीके से स्क्रिबल करके। ज्यादा मैंने तो इसको कभी इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन है ये काम की चीज अगर कोई एक्चुअल में इसको यूज करना चाहे तो। वहीं पे आईफोन को आप देखेंगे तो ज्यादा क्लीनर एक्सपीरियंस ये देता है और ज्यादा पॉलिश्ड यूआई इसके अंदर आपको देखने मिलता है। ऐप यूजेज का जो एक्सपीरियंस है वो भी ज्यादा क्लीन है आईफोन में। 15 प्रो मैक्स मेरा जो प्राइमरी डिवाइस है वो मैं यहाँ पे लेके आ जाता हूँ, क्योंकि 15 Plus में मैंने Instagram साइन इन नहीं किया है। Instagram में आपको एक रिचर एक्सपीरियंस चाहिए या यूट्यूब चलाना है, कोई भी एप्लीकेशन चलाना है, तो वो आपको रिचर एक्सपीरियंस देगा आईओएस ही। क्यों ऐसा है? क्योंकि बहुत सारे ग्लिचेस होते हैं सैमसंग के अंदर। यहाँ पे एक स्टोरी भी लगाना है तो बहुत मुश्किल आती है और क्वालिटी भी निकल के नहीं आती उतनी सोशल मीडिया एप्लीकेशंस के अंदर। बाकी आईफोन के अंदर वो पहले वाले रेस्ट्रिक्शंस काफी कम कर दिया एप्पल ने। अब डायरेक्टली इसके बॉटम में जहां पे ये टाइप सी पोर्ट दिया है, पेन ड्राइव लगा सकते हो, स्क्रीन मिररिंग कर सकते हो, इसके फाइल मैनेजर में डायरेक्टली वो पेन ड्राइव ओपन हो जाएंगे। व्हाट्सएप के अंदर भी किसी को फोटो को डॉक्यूमेंट के तौर पे भेजना है तो फाइल्स में अभी स्टोर करने की जरूरत नहीं, डायरेक्टली हो जाता है। तो काफी सारे रेस्ट्रिक्शंस यहाँ पे हटा दिए गए। तो ये कंप्लीटली आप पे डिपेंड करता है गाइस कि किस टाइप के फीचर्स आपको चाहिए। दोनों ही बहुत ही अच्छे यूआई और ओएस के साथ आते हैं और दोनों ही अपने अपने यूजर्स को जो है फुल्ली सेटिस्फाई करते हैं। बट ओएस की सिक्योरिटी की बात की जाए तो मैं उसमें आईफोन को नंबर वन रखता हूँ, सैमसंग को नंबर टू। लेकिन आईफोन के अंदर भी जब साइड लोडिंग आ जाएगा आईओएस के अंदर तो शायद वो भी जो है सैमसंग के लेवल पे ही आ जाएंगे। अभी फिलहाल वो ओएस ने आपको रेस्ट्रिक्ट करके रखा है कि कोई भी मैलवेयर आप इंस्टॉल नहीं कर सकते उसके अंदर। S23 Ultra के अंदर एक डेस्क मोड करके भी आता है, मुझे इतना कोई यूजफुल लगा नहीं ना मैंने कभी इसको यूज किया, लेकिन आप फोन को कनेक्ट कर सकते हो एक मॉनिटर के साथ। यहाँ पे फोन का जो पूरा ओएस है आपको या पूरा इंटरफेस है वो आपको एक पीसी के फॉर्मेट में दिखेगा। पीसी का काम तो नहीं करेगा बट उस टाइप का आपको एक्सपीरियंस मिल सकता है इसमें। अब बात करें दोस्तों प्राइसिंग की और वेरिएंट्स की, तो यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया थर्टी फाइव थाउजेंड का डिफरेंस है अगर आप बेस वेरिएंट्स को कंपेयर करते हो तो। लेकिन क्योंकि S23 Ultra का base variant two fifty six GB का है और 15 Plus में भी आप टू फिफ्टी सिक्स जीबी लेते हो तो इसमें पच्चीस हजार रुपए का डिफरेंस रहता है। अब ये डिफरेंस कम या ज्यादा हो सकता है डिपेंडिंग ऑन the offers जो भी मार्केट में अवेलेबल है, तो उसके ऊपर जो है आपका डिसीजन मेक आप कर सकते हैं कि कौन से प्राइस में आपको क्या मिल रहा है। लेकिन क्या चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट है ये वीडियो देख के आप समझ ही चुके होंगे। मेरी चॉइस कौन सी रहेगी, अगर मैं एक वीडियो क्रिएटर हूं, मुझे वीडियोस वगैरह बनाना है, Instagram पे रील्स पोस्ट करनी है, तो उस केस में मैं 15 Plus को चूज करूंगा, क्योंकि इसकी जो वीडियोस है और इसकी जो अपलोड क्वालिटी निकल के आती है और इसके अंदर जो एप्लीकेशन का एक बेहतर सपोर्ट देखने मिलता है, चाहे वो Instagram हो यूट्यूब हो, वो मुझे जो है इसकी तरफ खींच के लेके आएगा। और मुझे एक नो नॉनसेंस फोन चाहिए जो ज्यादा बैटरी लाइफ निकाल के दे और एकदम फास्ट अपडेट्स उसमें मिले, और मुझे आईओएस के साथ जाना है तब भी मैं इसके साथ जाऊंगा। लेकिन ओवरऑल एक ऐसा फोन मुझे चाहिए जिसमें Performance ज्यादा मिल रहा है, जो कि कूलर रन करता है, Gaming भी जो है 15 Plus के मुकाबले बेटर कर सकता है और जिसका Display भी जो है 15 Plus के मुकाबले बेटर है और एस पेन और कॉल रिकॉर्डिंग जैसे यूजफुल फीचर्स आते हैं, तो मेरी चॉइस रहेगी Samsung Galaxy S23 Ultra। तो जो आप ज्यादा पे कर रहे हो 15 Plus के ऊपर S23 Ultra के लिए, वो डेफिनेटली वर्थ इट है। आप बताइए इन दोनों में से आपके हिसाब से कौन है असली विनर, आप किसके लिए जाना चाहेंगे, 15 Plus या फिर S23 Ultra? जो भी आप लेना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप परचेस कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.